हेलो फ्रेंड्स, आज एक बार फिर से मैं आपके सामने अपनी एक नई वीडियो के साथ, जैसा कि हमारा हमेशा यह प्रयास रहता है कि हम आपके साथ कुछ रोचक जानकारी साझा करें, तो आज हम आपके लिए एक ऐसी ही जानकारी लेकर आए हैं। हम आपको बताएंगे एक ऐसे पेड़ के बारे में जिसे हमारे जहां लगभग 1945 में हमारे दादा श्री द्वारा लगाया गया था। तो बचपन से ही मेरा इस पेड़ को लेकर काफ़ी लगाव था, क्योंकि इसके फूल और फल काफ़ी स्वादिष्ट होते हैं। तो हम आपको इस पेड़ के बारे में कुछ और जानकारी बताएंगे, जैसा कि इस ये पेड़ ना सिर्फ हमारे भारतवर्ष में बल्कि अफ्रीका में, Srilanka में, इसके अलावा ब्राज़ील और इंडोनेशिया जैसे देशों में भी पाया जाता है। ये पेड़ ऊंचाई में काफ़ी ऊंचा होता है। और उसके बाद में इसके नाम पे चर्चा करें तो इसको इंग्लिश में June palm, monkey mombin, yellow mombin, Spondias pinnata, Maada, Mamb के नाम से जाना जाता है। तो अगर हम इसकी विशेषता के बारे में चर्चा करें तो इसमें विटामिन सी काफ़ी भरपूर मात्रा में पाई जाती है, जिससे ये हमारे इम्यून सिस्टम को काफ़ी स्ट्रांग रखता है। उसके बाद हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए ये काफ़ी फ़ायदेमंद रहता है। हड्डियों के रोगियों के लिए ये काफ़ी रामबाण रहता है, क्योंकि ये कैंसर जैसी बीमारियों में भी काफ़ी सहायक रहता है। इसमें आयरन काफ़ी मात्रा में होता है, जिससे हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन काफ़ी आसानी से बन जाती है। तो अस्थमा के मरीजों के लिए भी फ़ायदेमंद रहता है। इसकी पत्तियों से लेकर फल फूल हर चीज़ खाने लायक होती है। इसकी पत्तियों से कुछ दवाइयाँ बनाई जाती हैं जो चमड़ी रोग में काफ़ी फ़ायदेमंद रहती हैं। उसके बाद इसके फल से अचार, मुरब्बा वगैरह बनाया जाता है। और इसके जो फूल हैं, मैं आपको वो फूल दिखाऊंगा भी। और उसके बाद ये इन फूलों की चटनी कैसे बनाई जाती है या क्या-क्या बनाया जाता है वो आपको बताएंगे, वो जानकारी भी आपके साथ साझा करेंगे। ये हैं, सबसे पहले मैं आपको इसके फूल दिखा दूं। ये उस पौधे के फूल हैं और उसके बाद इस पौधे का इन फूलों को हम चटनी के रूप में जहाँ दही में डाल के हम इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि खाने में काफ़ी खट्टा रहता है और इसका एक अपना ही अलग स्वाद रहता है और खाने में फलों का स्वाद भी चटपटा सा रहता है। तो आप आनंद लें ऐसे फल फूलों का। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हम आपके साथ ऐसी ही कुछ रोचक जानकारियाँ और साझा करेंगे। धन्यवाद आपका।